Hi guys, welcome to another fresh video. अभी अगर आप जो है kia seltos लेने का सोच रहे थे तो आपके मन में इतना दिन से था कि भाई रेगुलर वाला आ रहा है, कुछ अलग सा हो जाए, तो ये अलग से चीज़ के लिए जो है किया ने लॉन्च किया है kia seltos का gravity edition. हाँ भाई, gravity edition अभी जो है आपको seltos, करेंस और सोनेट तीनों में देखने को मिल जाएगा। और आज हमारे पास जो है kia seltos का gravity edition है और ये gravity edition जो है ना भाई, ये हमारा सबसे प्यारा एच टी एक्स वेरिएंट के ऊपर बेस्ड है। और आज की वीडियो में बात करेंगे यही gravity edition के बारे में। मैं हूं देव, आप देख रहे हो Everything Else। तो चलिए इसका वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, अगर फ्रंट एंड का बात करें तो gravity edition जो है, जैसे मैंने पहले ही बताया था आपको, एच टी एक्स वेरिएंट के ऊपर बेस्ड है। तो एच टी एक्स वेरिएंट से क्या क्या लिया गया है पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है डी आर एल दिया गया है, पर हाँ ये कनेक्टेड नहीं है। यहाँ पे आपको जो है ग्लॉसी में जो है आपको फ्रंट ग्रिल देखने को मिलेगा, क्रोम में जो है टाइगर नोज ग्रिल भी दिया गया है। साथ ही में चार पार्किंग सेंसर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाएगा। और नीचे का ये जो हिस्सा है ना, ये आप देखेंगे ध्यान से, ये आपको एक सिल्वरिश कलर में देखने को मिल जाएगा। और साथ में बात करें लाइट यूनिट को लेकर, तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो प्रॉपर एल ई डी लाइट unit है। यहाँ पे आपको थ्री पॉट में लो बीम हाई बीम देखने को मिलेगा और नीचे जो है सिक्वेंशियल इंडिकेटर दिया गया है। बात यहीं पे खत्म नहीं होता, नीचे यहाँ पे देख सकते हो आप फोर पॉट में आपको फॉग लैम्प देखने को मिलेगा और ये भी जो है एच टी एक्स वेरिएंट से ही सीधा उठाया गया है। तो अभी तक हमने जितना कुछ दिखा है आपको, सब का सब जो है एच टी एक्स वेरिएंट में एज ए स्टैंडर्ड आने वाला है। पर बात होता है कि भाई gravity edition में क्या आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला चीज जो आपको ग्रेविटी में देखने को मिल जाएगा वो है ये एलॉय व्हील। अब यहाँ पे हमारा जो एलॉय व्हील दिया गया है भाई, ये एक सेवनटीन इंच का व्हील है और इसका प्रोफाइल का बात करें तो two hundred fifteen sixty profile में दिया गया है। और अगर आप एच टी एक्स के साथ कंपेयर कर रहे हो तो यहाँ पे जो मशीन कट देख रहे हो ये सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी के लिए दिया गया है। एच टी एक्स में हमें मशीन कट देखने को नहीं मिलता, तो वो चीज एक्स्ट्रा में देखने को मिल जाएगा। अब जब इस तरफ ही है, मैं आपको चाबी भी चेकआउट करवा दूं क्या आपको मिलने वाला है। तो आपको चाबी जो है बिल्कुल सिंपल आने वाला है, जैसे एच टी एक्स में आता है वैसे ही है। चार बटन दिया गया है, ऊपर के हिस्से में लॉक, अनलॉक, बूट रिलीज और होल्ड का बटन आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही बात करें तो और क्या दिया गया, अब जो मैं दिखाने वाला हूं आपको वो थोड़ा बहुत जो है ग्रेविटी के लिए अलग से दिया गया है और कुछ चीज जो है एच टी एक्स से डायरेक्ट उठाया गया है। हाँ भाई, उठाया गया है। यहाँ पे देख सकते हो आप ग्रेविटी का जो है ब्रांडिंग किया गया है, भाई ये तो ग्रेविटी का ही है। और ऊपर बात करें तो रेयर व्यू मिरर जो है वो बॉडी कलर हमें देखने को मिल रहा है और यहाँ पे इंडिकेटर जो है इंटीग्रेटेड दिया गया है। इसके नीचे जो है भाई कोई भी थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा देखने को नहीं मिलेगा आपको ग्रेविटी के साथ, ना ही जो है पेडल लैंप आने वाला है, पेडल लैंप भी जो है नहीं दिया गया है। पर अच्छा चीज क्या है कि अगर आप जो है एच टी एक्स का बात कर रहे थे तो वहां पे जो हैंडल था वो भी वो क्रोम में दिया जाता था, मतलब प्रॉपर क्रोम आता था।
पर gravity edition में यहाँ पे हमें जो है बॉडी कलर देखने को मिल रहा है। ये थोड़ा सा डाउनग्रेड में जरूर कहूंगा इस चीज को। यहाँ पे जो है रूफ रेल दिया गया है, भाई काफी अच्छा लग रहा है। ऊपर देखेंगे आपको फुल पैनोरामिक सनरूफ दिया गया है। ये दो चीज जो है आपको एच टी एक्स वेरिएंट में भी मिल जाता था, जो यहाँ पे आपको डायरेक्ट कॉपी पेस्ट किया गया है। अब पीछे के व्हील पे आता आता मैं एक चीज बता दूं, यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है भाई डिस्क ब्रेक दिया गया है। रीजन है कि एच टी एक्स में डिस्क ब्रेक आता था, जो यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। फ्यूल का बात करें तो करीब पचास लीटर जो है फ्यूल डाल पाओगे इसमें, मतलब टैंक जो है पचास लीटर का दिया गया है। अब पीछे के हिस्से में आ जाते हैं तो gravity edition में आपको यहाँ पे बस एक चीज एक्स्ट्रा मिलता है gravity edition के लिए, बाकी हर चीज जो है आपको एच टी एक्स वेरिएंट से ही उठाया गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एल ई डी लाइट में जो है आपको कनेक्टेड लाइट देखने को मिलेगा। हाँ भाई कनेक्टेड ही है, क्योंकि किया का लोगो बीच में है, जो बस बीच में है इसीलिए कनेक्ट नहीं हो पाया, वरना ये प्रॉपर कनेक्टेड ही है। उसके साथ जो है यहाँ पे देख सकते हो ब्रेक लाइट हो, इंडिकेटर हो, वो चीज आपको एल ई डी में आने वाला है। पर अगर आप रिवर्सिंग लाइट के लिए बात करो तो वो चीज जो है नीचे भाई यहाँ पे दिया गया है, भाई अलग से पोजीशन किया गया है, ये आपको हैलोजन में देखने को मिल जाएगा। पीछे जो आपको चार पार्किंग सेंसर दिया गया है और साथ में यहाँ पर देखोगे आपको जो है एक रिवर्सिंग कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। और जैसे सामने का स्किड प्लेट सिल्वर कलर का था, वैसे ही रेयर स्किड प्लेट भी आपको जो है सिल्वर कलर में ही देखने को मिलेगा। पर ये सब चीजें जो है आपको एच टी एक्स में भी मिल जाएगा। साथ में wash and wiper, defogger, high mounted stop lamp, shark fin antenna, ये हर चीज जो है एच टी एक्स में आता है। अब मैंने कहा था आपसे कि एक्स्ट्रा चीज दिया गया है gravity में, भाई वो क्या है? वो है ये छोटा सा स्पॉइलर का एडिशन। अगर आप देखोगे साइड से जाके देखोगे तो आपको बेहतर तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे स्पॉइलर जो है एक्सटेंड किया गया है और ये gravity edition के अलग सा देखने को मिलेगा। ये जो है आपको ब्लैक कलर में आने वाला है। अगर आप जो है ये ब्लू कलर नहीं लेके कुछ और कलर में जा रहे हो तो ये जो है और ज्यादा प्रोमिनेंटली जो है हाईलाइट होने वाला है। अब बात कर लेते हैं बूट में कितना जगह है। अब देखिए seltos का जो बूट था वो हमेशा से ही बहुत ज्यादा स्पेस आता था, अभी भी बिल्कुल वैसा ही है। आपको इसमें देखोगे काफी अच्छा स्पेस देखने को मिलेगा। स्पेस लेके कोई भी दिक्कत नहीं है, पांच लोगों का लगेज काफी आराम से आने वाला है। और जैसे ही ये गाड़ी जो है एच टी एक्स पे ऊपर बेस्ड है, आपको यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी स्प्लिटेबल सीट भी देखने को मिल जाएगा। साथ ही में जो है यहाँ पे आपको एक पार्सल ट्रे भी दिया गया है। अगर आप gravity का बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब वूफर दिया गया है। ये एक एडिशन है, रीजन है भाई आ, चलिए वो तो अंदर जाके ही बताते हैं क्या क्या एडिशन किया गया है। फिलहाल जो है अगर हम बात करें स्पेयर व्हील का तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप सोलह इंच का एक व्हील दिया गया, हाँ सोलह इंच का दिया गया, बाहर का है सत्रह इंच, तो मतलब एक साइज जो ये छोटा हमें देखने को मिल जाएगा, पर स्पेस जो है प्रॉपर दिया गया है। और हाँ यहाँ पे आपको जो है लगेज रैंप वो भी देखने को मिल जाएगा, वो सब चीजें प्रॉपर तरीके से दिया गया है। तो अभी जो है चलते हैं इंटीरियर पे क्या क्या चीज है उसके बारे में बात कर लेते हैं। साथ ही में बता दें कि अगर आप seltos ले लो भाई, seltos जो है proper four point three metre लंबा गाड़ी है, मतलब काफी ज्यादा स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। अभी जो है रेयर डोर ओपन करते हैं, पर उसके पहले दिखा दे कि यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है क्रोम लाइन दिया गया है, जो भाई काफी अच्छा लग रहा है। पर ये क्रोम लाइन जो आपको एच टी एक्स में भी मिलने वाला है, तो उसमें कोई अलग सा चीज आपको देखने को नहीं मिलेगा अभी तक। अब जैसे इंटीरियर का बात हो रहा है तो यहाँ पे देख सकते हो हमें जो है प्रॉपर ब्लैक, पियानो ब्लैक और इंडिगो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है।
अभी जो है gravity में बात कर रहा है तो देखिए gravity edition का हर एक वेरिएंट में आपको ये इंडिगो कलर जो है ब्लू के साथ देखने को मिलेगा। ये एक सिग्नेचर एलिमेंट है अगर आप gravity ले रहे हो। फिलहाल जो है इंटीरियर में बात कर रहे थे, आप देख लो सीट जो है प्रॉपर आपको लेदर रैप सीट देखने को मिलेगा और ये भी जो है इंडिगो कलर में ही दिया गया है, काफी अच्छा है। मैं बैठूं अंदर ना तो अब आ, समझ जाओगे भाई कितना ज्यादा स्पेस है इसमें। तो भाई स्पेस काफी अच्छा है। ये सीट जो है मेरे हिसाब से नहीं थोड़ा सा ज्यादा ही रिक्लाइन किया गया है, पर हाँ अगर इसको प्रॉपर पोजीशन में डालोगे तो आपको काफी अच्छा स्पेस आने वाला है। अंडर थाई सपोर्ट का ही बात हो रहा है तो एक चीज बता दे, हाँ भाई थोड़ा सा आपको कम लगने वाला है, अगर आपका लेग ज्यादा लंबा है तो आपको लगने वाला है, वरना ज्यादा आपको दिक्कत नहीं होगा क्योंकि ये सीट रेस है तो इसके नीचे आप पैर काफी आराम से रख पाओगे, उसमें आपको दिक्कत नहीं होगा। अब बात करें तो और क्या कंफर्ट एंड कन्वीनियंस फीचर दिया गया है तो आ जाइए हमारे साथ इंटीरियर पे दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है रेयर एसी वेंट देखने को मिलेगा, यहाँ पे एक छोटा सा स्पेस है, दो जो है टाइप सी पॉइंट भी दिया गया है। और यहाँ पे बात करें तो स्मार्ट प्योर एयर जो है मतलब वो मिलेगा, मतलब ये जो है ए क्यू आई सेंसर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब पीछे और क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको जो है एक पायरेसी ब्लाइंड बोलो या फिर सन ब्लाइंड बोलो वो आपको मिलने वाला है। साथ में ऊपर जो है प्रॉपर पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलेगा, वो हम आगे जब सामने बैठेंगे तब दिखा देंगे आपको। यहाँ पे आपको जो है तीनों लोगों के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिया गया है। यहाँ पे एक आर्मरेस्ट विद कप होल्डर देखने को मिलेगा और साथ ही में जो है थ्री पॉइंट सीट बेल्ट तीन लोगों के लिए दिया गया है। और जितना स्पेस है काफी आराम से तीन लोग बैठ पाएंगे, कोई भी दिक्कत हमें नहीं होने वाला है। अब जो है चलते सामने ड्राइवर साइड पे दिखाते हैं वहां पे क्या क्या चेंजेस है। तो गाइस अभी जो है ड्राइवर साइड में क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए दरवाजा जो है उसके ऊपर gravity लिखा गया है, मतलब ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगा। साथ ही में जो है ड्राइवर साइड पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया गया है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये सब चीज जो है आ, मतलब ये वाला चीज जो है वो आपको एच टी एक्स में मिलने वाला है, पर हाँ इसका ब्रांडिंग तो भाई इसी के लिए दिया गया तो वो नहीं है अगर आप एच टी एक्स ले रहे हो तो। अब जो इस तरफ आ जाइए मैं दिखा देता हूँ पैनल में आपको क्या देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी कहानी सेम है, आपको नॉर्मल ब्लैक के साथ पियानो ब्लैक एलिमेंट और जो है इंडिगो कलर भी देखने को मिल जाएगा। बटन का बात करें तो यहाँ पे चारों पावर विंडो का बटन है और अच्छा बात है चारों में जो है ऑटो अप ऑटो डाउन देखने को मिलेगा। दरवाजा लॉक करने के लिए outside rear view mirror adjust fold का बटन दिया गया है। और बात करें कि देखिए gravity edition है, अलग सा चीज क्या है तो यहाँ पे आपको जो है बोस का एट स्पीकर साउंड सिस्टम दिया गया है, इसका जो है ब्रांडिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब ड्राइवर साइड का जो सीट है ये भी लेदर रैप है, पर हाँ यहाँ पे आपको मैनुअल हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे स्कर्फ प्लेट भी दिया गया है जिसमें भाई seltos का ब्रांडिंग किया गया है। कहीं आप भूल ना जाओ कि आपका गाड़ी कौन सा है, तो आपको जो है वो ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाएगा। अब अगर बात करें और क्या दिया गया, देखिए सीट पे बैठेंगे ना तो सीट जो है भाई बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। seltos का सीट हमेशा से ही था कंफर्टेबल, अभी भी वो है। लेदर रैप भी आपको देखने को मिलेगा। पर अगर आप जो है gravity edition ले रहे हो, जैसे एच टी एक्स वेरिएंट पे भी जो हमें वेंटिलेटर देखने को मिलता था वो भी अभी दिया गया है, तो आपको वेंटिलेशन मिल जाएगा। पर अच्छा चीज है कि उसमें जो है आपको एक बेज कलर का सीट देखने को मिलता है, पर यहाँ पे आपको जो है इंडिगो देखने को मिलेगा। तो ये चीज जो है गंदा कम होने वाला है, मतलब होगा आपको विजिबल नहीं होने वाला है ज्यादा जल्दी से। बात कर लेते हैं यहाँ पे जो है ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया गया, मतलब इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन, ट्रैक्शन कंट्रोल और ऑटो स्टार्ट स्टॉप, मतलब इससे जो है माइलेज आने वाला है आपको। हेडलाइट एडजस्टमेंट का बटन यहाँ पे दिया गया। और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे डैशबोर्ड के ऊपर भी जो है इंडिगो कलर का सॉफ्ट टच मटेरियल का भरपूर इस्तेमाल किया गया, काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। स्टीयरिंग व्हील का अगर एडजस्टमेंट बात करें तो यहाँ पे आपको टिल्ट देखने को मिलेगा और भाई टेलीस्कोपिक भी दिया गया है। ये चीज जो है हमने शायद सोनेट की ग्रेविटी में नहीं देखा था, फिलहाल जो है दिखा देंगे आपको जब सोनेट का ग्रेविटी करेंगे तो उसमें कैसा आ रहा है, तो ये चीज आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बटन का बात करें तो पहली बात है यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक देखने को मिलेगा सिल्वर के साथ, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है। seltos का जो है यहाँ पे ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिलेगा। इस तरफ का जो भी बटन है उससे आप म्यूजिक कंट्रोल कर पाएंगे। इस तरफ का जो भी बटन दिया गया है वहां पे बात करें तो इस पैनल में आप जो है एम I D control करने के लिए और यहाँ पे जो है उससे आप जो है क्रूज कंट्रोल एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर पाएंगे। इस तरफ जो है लाइट का स्टॉक दिया गया है जिसमें जो है ऑटो देखने को मिलेगा और फॉग लैंप इसी में हो जाएगा। यहाँ पे जो है वॉश एंड वाइपर है पर इसमें जो है ऑटो हमें देखने को नहीं मिलेगा। सामने देखेंगे आपको जो है डुअल स्क्रीन, मतलब देखने से लगने वाला भाई ये कनेक्टेड है। ये मर्सिडीज में सबसे पहले देखा था, फिर एक्स you we seven hundred में कॉपी किया गया, अभी जो है इसमें भी दिया गया है। ये प्रॉपर डुअल स्क्रीन है जो काफी ज्यादा शानदार है, इसका व्यू जो है काफी अच्छा आने वाला है। यहाँ पे एक टेन इंच का जो है मैं ten point two five inch का जो है म्यूजिक सिस्टम आने वाला है। इसमें देखेंगे तो आपको जो है एक दस इंच का जो है फुल डिजिटल डिस्प्ले दिया गया है, जिसका जो है एनिमेशन भाई कुछ तगड़ा वाला दिया गया है, काफी अच्छा लग रहा है। साथ ही बात करें तो नया देखेंगे क्या दिया गया है, यहाँ पे एसी वेंट है और ये जो पैनल है भाई ये पैनल कंप्लीट नया है क्योंकि यहाँ पे जो है डुअल जोन एसी हमें देखने को मिल जाएगा। ये एसी का कंट्रोल जो है ऊपर दिया गया है, नीचे जो है भाई अगर आप जो है टच स्क्रीन से म्यूजिक को कंट्रोल नहीं करना चाहते हो तो ये जो बटन दिया गया उससे भी आप कंट्रोल कर पाओगे। साथ में बात करें तो यहाँ पे आपको जो है एक वायरलेस चार्जिंग का पैड देखने को मिलेगा। नीचे जो छोटा सा स्पेस दिया गया है, type C type A twelve volt charging socket, हर एक चीज भाई देखने को मिल जाएगा। अब ये जो है सिक्स फीट का गियर बॉक्स है और जैसे मैंने कहा था वेंटिलेशन है तो भाई सामने की दो सीट में वेंटिलेशन देखने को मिलेगा, उसका जो है ऐसा आपको बटन देखने को मिलेगा, प्रेस करोगे तो कुछ ऐसा जो है ब्लू कलर में इल्यूमिनेट होने वाला है। साथ बात करें फ्रंट पार्किंग सेंसर, यहाँ पे ये बटन को प्रेस करेंगे तो भाई थ्री सिक्सटी नहीं सिर्फ रियर व्यू कैमरा का एक्सेस आपको मिलने वाला है। साथ में यहाँ पे दो कप होल्डर, हैंड ब्रेक यहाँ पे दिया गया है, आर्म रेस्ट, आर्म रेस्ट के नीचे बात करें अच्छा खासा एक स्पेस भी हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बात करें तो ऑटोक्रोमेटिक जो हमें मिरर दिया गया है ये आपको एच टी एक्स में भी मिल जाएगा, पर जो नहीं मिलेगा वो है ये डैश कैम जो सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी के लिए खास आपको देखने को मिल जाएगा। और इसमें जो आपको डुअल कैमरा दिया गया है, मतलब गाड़ी के अंदर भी रिकॉर्ड कर पाएंगे और गाड़ी के बाहर जो हो रहा है वो भी रिकॉर्ड कर पाएंगे, साथ ही में ये अच्छा चीज है। और जैसे मैंने कहा था प्रॉपर सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है, वो भी आप देख सकते हो, इंडिगो कलर में दिया गया है, काफी अच्छा लग रहा है। और अगर हम बात करें ग्लव बॉक्स के लिए तो यहाँ पे काफी अच्छा सा स्पेस भी हमें देखने को मिल जाएगा। और सनरूफ का ही बात हो रहा है तो भाई आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो सनरूफ है उसको एक बटन प्रेस करने से ही जो सनरूफ ओपन होने वाला है, एक फुल पैनारोमिक सनरूफ दिया गया, काफी बड़ा साइज का देखने को मिल रहा है। और उसके साथ बात करें तो यहाँ पे जो है व्हाइट लाइट दिया गया है, सनग्लास होल्डर भी जो है आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ में बात करें इंटीरियर में जितना खूबसूरत सब तो मैंने दिखा दिया, अब जो चीज रह गया वो है इंजन। तो देखिए पहले जो है हम इंजन को ओपन कर लेते फिर बात करते हैं इंजन में आपको क्या दिया गया है। अब देखिए अगर आप seltos ले रहे हो आपको जो है तीन इंजन का ऑप्शन मिलने वाला है, दो पेट्रोल और एक डीजल का। अब खेल जो है भाई किया ने काफी अच्छा खेला है और क्या खेला है उसके बारे में भी बात कर लेंगे। देखिए पहले मैं दिखा दूं ये वाला जो इंजन ब्लॉक दिया गया, आ जाइए पास देख लेते हैं।
यहाँ पे आपको एक प्रॉपर फोर सिलेंडर इंजन देखने को मिल रहा है, वन टू थ्री फोर, तो चार सिलेंडर देखने को मिल जाएगा आपको। और ऊपर के हिस्से में देखेंगे आपको प्रॉपर इंसुलेशन वो भी दिया गया है। अब इंजन का ही बात हो रहा है, बता दें कि ये जो इंजन आप देख रहे हो ये है वन पॉइंट फाइव लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिससे जो है करीब एक सौ दस बीएचपी का पावर और एक सौ चौवालीस न्यूटन मीटर टॉर्क आने वाला है। चाहे आप मैनुअल पे ले सकते हो सिक्स स्पीड का, साथ में जो है आपको ए एम टी का ऑप्शन भी मिलने वाला है। ए एम टी नहीं, शायद ऑटोमेटिक आने वाला है आपका। और अगर आप जो है इसको डीजल में लेना चाहते हो तो भी वन पॉइंट फाइव लीटर का डीजल है, वो एक सौ पंद्रह बी एच पी और दो सौ साठ न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है। उसमें भी जो है आपको मैनुअल आने वाला है सिक्स स्पीड का, साथ में आपको ऑटोमेटिक ऑप्शन भी मिलने वाला है। अब खेल हो जाता है कि अगर आप जो है वन पॉइंट फाइव लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल लेने का सोच रहे हो, वो इंजन जो है काफी ज्यादा तगड़ा है। वो इंजन जो है वो प्रोड्यूस करता है एक सौ साठ बी एच पी का पावर, और भाई काफी ज्यादा भारी है ये, मतलब काफी अच्छा लोहा डाला गया है इसमें। और बात कर रहे थे पावर को लेके, तो वन पॉइंट फाइव लीटर का जो टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन है वो जो है करीब एक सौ साठ बी एच पी का पावर और दो सौ साठ न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है। उसके साथ जो है आपको सिक्स स्पीड का जो है आप मैनुअल गियर बॉक्स ले सकते हो, अगर आप नहीं चाहते हो तो सेवन स्पीड का जो है डी सी टी भी ले पाओगे। और अगर हम बात करें इंटीरियर पे, एक चीज आपको नहीं देखने को मिला था, वो था वो था electronic parking brake with auto hold. अब वो चीज जो है सिर्फ और सिर्फ ऑटोमेटिक के लिए ही रिजर्व किया गया है। अगर आप gravity का ऑटोमेटिक ले रहे हो तो आपको वो चीज मिलने वाला है। अब बात हो जाता है इसका प्राइस को लेकर, तो देखिए अगर आप gravity edition लेने वाले हो seltos का, तो इसका पेट्रोल और डीजल को मिला के sixteen lakh thirty nine thousand से eighteen lakh twenty nine thousand के आसपास जो है आपको एक शोरूम पड़ने वाला है। तीनों वेरिएंट के बीच में प्राइस दिया गया है। और अगर इस वेरिएंट का बात करें तो ये हमारे पास जो आज है वन पॉइंट फाइव लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन का प्राइस है करीब sixteen lakh thirty nine thousand एक शोरूम का बात हो रहा है। तो देखिए gravity edition के बारे में जितना था सब मैंने बता दिया, और एक बार गिना देते हैं चलिए क्या क्या मिलने वाला है। तो gravity edition अगर आप ले रहे हो एच टी एक्स के ऊपर, इंटीरियर में आपको जो है इंडिगो बेस में आपको लेदर रैप आने वाला है, एलॉय जो है वो आपको मशीन कट मिलने वाला है। और अगर बात करें पीछे जो आपको स्पॉइलर दिया गया है, एट स्पीकर साउंड सिस्टम भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये सब जो है आपको अलग सा देखने को मिलेगा एच टी एक्स के कंपैरिजन में। चलिए वीडियो को यहीं पे रखते हैं, मिलते हैं आपके साथ एक और नया वीडियो में। तब तक अगर गाड़ी चला रहे तो सीट बेल्ट जरूर लगाइए, बाइक चला रहे तो हेलमेट जरूर पहनिए। सेफ रहिए, thank you.